सब्सक्राइब कीजिए सिंपल एंड इजी क्लासेस को और स्टडी से जुड़ी अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाइए।
Hello viewers, welcome to simple and easy classes. आज की वीडियो यूपी बोर्ड के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही खास होने वाली है। आपको बता दें, जो टेंथ के स्टूडेंट्स हैं उनको प्रमोट करने के लिए निर्देश दे दिए गए हैं। इट मीन्स कि आपकी परीक्षाएँ रद्द कर दी गई हैं और आपको बिना परीक्षा के ही अगली कक्षा में प्रमोट कर दिया गया है। साथ ही साथ जो ट्वेल्थ की परीक्षाएँ हैं वो जुलाई में कर करवाने के निर्देश दे दिए गए हैं। लेकिन यहाँ पर हम उन स्टूडेंट्स के बारे में बात करने वाले हैं जो कि प्रमोट होंगे या नहीं होंगे। इट मीन्स ये है कि टेंथ के स्टूडेंट्स को प्रमोट किया जा रहा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सभी स्टूडेंट्स को प्रमोट किया जाएगा। ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जिन्हें प्रमोट नहीं किया जाएगा, तो वो कौन स्टूडेंट्स हैं उनके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, इसीलिए वीडियो पर लास्ट तक बने रहें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आपने यहाँ देखा कि परीक्षा फॉर्म का सत्यापन नहीं, अपात्र भी होंगे पास। यहाँ पर क्या है कि हर साल बहुत सारे स्टूडेंट्स एग्ज़ाम फॉर्म फिल करते हैं, उसमें बहुत सारी दिक्कतें आती हैं। तो जिनके एग्ज़ाम फॉर्म में दिक्कतें आती हैं उन्हें एग्ज़ाम से पहले ही हटा दिया जाता है। वो जो स्टूडेंट्स होते हैं वो एग्ज़ाम नहीं दे पाते हैं। लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। या ये कहा जा रहा है क्या अपात्र भी होंगे पास। अपात्र मीन्स जिनका जो एग्ज़ाम फॉर्म है वो वेरीफाई नहीं हुआ है, क्या वो स्टूडेंट्स भी पास होंगे? तो इस बारे में हम देखते हैं। यूपी बोर्ड की दसवीं परीक्षा में इस बार हज़ारों अपात्र विद्यार्थियों के पास होने की आशंका है, क्योंकि कोरोना के चलते इस बार बोर्ड ने परीक्षा फॉर्मों की जांच नहीं की है। जो छात्र परीक्षा से पहले अपात्र घोषित कर दिए जाते थे उन्हें परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं मिलती थी। मगर इस बार कोरोना की वजह से शासन ने हाई स्कूल की परीक्षाएं रद्द कर सभी को अगली कक्षा में प्रोन्नत कर दिया, जिससे इस बार सभी पंजीकृत छात्र पास हो गए। हालांकि अधिकारियों का कहना है कि यदि जांच में कोई छात्र अपात्र निकला अपात्र निकला तो उसका रिजल्ट रद्द किया जाएगा। यूपी बोर्ड की दसवीं और बारहवीं की परीक्षाओं में गलत तरीके से परीक्षा फॉर्म भरवाने और नकल करवाने के मामले सामने आते रहते हैं। इसके मद्देनज़र यूपी बोर्ड प्रदेश ने दसवीं और बारहवीं के परीक्षा फॉर्म भरवाने के बाद उनका सत्यापन करवाते हैं, जिसमें हर साल हज़ारों बच्चों के फॉर्म के दस्तावेजों में खामियां निकलने की वजह से उन्हें निरस्त कर दिया जाता है।
मगर इस बार किसी भी छात्र का फॉर्म निरस्त नहीं हुआ है। ऐसे में इस बार गोलमाल की आशंका लग रही है। लेकिन आपको यहाँ बता दें कि छात्रों का जो रिज़ल्ट है वो परीक्षा फॉर्म है वो बाद में सत्यापित किया जाएगा। कुछ छात्रों की परीक्षा जो है वो निरस्त हो गई है, लेकिन परीक्षा फॉर्म जो है वो बाद में सत्यापन किया जाएगा। अपात्र मिलने पर आपका रिज़ल्ट निरस्त भी किया जा सकता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई या आपको ये इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। Thanks for watching this video.